92.7 बिग एफएम पर आप सुन रहे हैं सहर भजन समराट अनूप जलोटा के साथ 92.7 बिग एफएम पर मैं अनूप जलोटा सहरकारकम प्रसुत कर रहा हूँ आज के सहरकारकम में एक बहुत सुन्दर दोहा मुझा द्यान में आया है कपीरदाजी कहते हैं कपीरदाजी कहते हैं कि जो सचाई है वही इश्वर है क्योंकि इश्वर सच है तो आप अगर कभी सच बोलते हैं तो समझे कि आप इश्वर के साथ हैं साच बराबर तप नहीं बड़ी बड़ी तपस्या कर लीजे और अगर आप जूट बोल रहे हैं तो सब बिकार हो जाएगा साच बराबर तप नहीं जूट बराबर पाप जाके हिर्दे साच है ताके हिर्दे प्रभु आप 92.7 बिग एफम पे आप सुन रहे हैं सहर कारकम मैं अनूब जलोटा इसे प्रसुत कर रहा हूँ आज आपको लेके चलता हूँ एक बहुत खुबसूरत मंदिर जो केरला में है अनन्था पुरा लेक टेंपल जहां आपको सुनके लग रहा होगा कि चारों और पानी होगा और बीच में ये मंदिर होगा अब इसकी पूरी कथ हापको सुनाता हूँ केरला में अनन्था पुरा लेक टेंपल जी हां हिंदू मंदिर है और एक ऐसा मंदिर है जो लेक में है और केरला में यही एक ऐसा मंदिर है जो लेक में है और उसके राइट कॉर्नर में एक बहुत सुन्दर गुफा है ऐसा कहा जाता है कि वो मूर्ती जो आई है यहां वो एसी है कि रिशी दिवाकरा उन्होंने तपस्या की प्रभु के दर्शन के लिए और प्रभु नारायन वहां एक बच्चे के रूप में आए रिशी दिवाकर ने पूछा कि आप कौन है उसने बताया कि मेरा ना कोई माँ है ना बाप है कोई रहने की जगा नहीं है तो रिशी दिवाकरा ने उसको अपना पुत्र मान लिया एडॉप्ट कर लिया और अपने घर लिया है लेकिन उस बच्चे ने कहा कि देखिए अगर आप कभी मेरा आप मान करेंगे मुझे डांटेंगे तो मैं चला जाओंगा और उसके बड़े टेंटरम थे बड़ा नटखट था तो एक दिन रिशी दिवाकरा उस बच्चे से बहुत परिशान हो गया और उसको डांट दिया वो डांटना क्या था कि वो बच्चा तो महां से गायव हो गया और गायव कहा हुआ एक पेड के अंदर समाहित हो गया और उसने कहा कि अगर मुझे देखना है दुबारा तो अनन्था काटवा जाओ वहां मैं तुम मेरे दुबारा दर्शिन कर सकोगे अब तो रिशी उस पेड़ने ले लिया वही पर जो एक तलाब है और उस तलाब में एक मगर मच है लोग उस तलाब में सनान करते हैं और वो मगर मच किसी को नहीं तकलीफ देता वो मगर मच वेजिटेरिन है वो उस तलाब की मचलियों को भी नहीं खाता है जी हां ये सब तभी हो सकता है जब इश्वर का आशिरवाद उसे प्राप्त हो। तो आपको कभी भी अफसर मिले केरला जाने का तो अनन्था पुरा लेक टेंपल जरूर देखिए और देखके आईए वो जो मगरमच वहाँ पे तैर रहा है और वो वेजिटरियन है किसी को किसी तरह की तकलीफ नहीं देता सब लोग वहाँ पहुँचते हैं आशिरवाद लेते हैं तो 92.7 बिग अफम पे आप सुन रहे हैं सहर कारकम अभी आपने सुना अनन्था पुरा लेक टेंपल की कहानी और अब मैं आपको एक सुनाता हूँ भाजन सुमिरन कर ले सुमिरन कर ले सुमिरन कर ले सुमिरन कर ले मेरे मना सुमिरन कर ले मेरे मना तेरी बीती उमर हरी नाम बिना सुमिरन कर ले पंची पंख बिना हस्थी धन्त बिना नारी पुरुष बिना जैसे पुत्र पिताब नहीना तैसे पुरुष हरी नाम बिना सुमिरन कर ले मेरे मना तेरी दीती उमर हरी नाम बिना देह नैन बिना रैन चंद्र बिना मंदिर दीप बिना जैसे पंडित वेद वीना तैसे पुरुष हरी नाम बिना सुमिरन कर ले मेरे मना तेरी दीती उमर हरी नाम बिना सुमिरन कर ले 92.7 Big FM पे आप सुन रहे हैं सहर कारग्रम आपके सामने प्रस्तुत हैं बहुत अच्छी गाईका संजना ठाकुर उनसे बाते भी करते हैं और उनका संगी सुनते हैं आप हैं संजना ठाकुर संजना ठाकुर की विशेशता ये है कि ये किवल गाईका नहीं है इन्हों ने बहुत अच्छा संगीत बहले भी तयार किया है जिसमें मीरा भाई के जन्म से लेके और किष्ण के मूर्ती में समाहित होने तक का पूरा विवरन संगीत के साथ नित के साथ डायलोग के साथ अयार किया है जो बहुत सुन्दर बहले है और हम चाहेंगे कि जब भी आप लोग को अफसर मिले आप उसको जरूर सुने क्योंकि उसमें मैंने भी कि आपने हमें दूसरी बार गुलाया है और यह मेरा सौबा गया है कि मैं आज यहां पे आकर वापस गाऊंगी तो मैंने संगीत सीखा है मजूमती पार्टन करजी से और कुछ साल मैंने सीखा मजूकर जोशी जी से और अभी मैं आपके साथ भी सीख रही हूँ बिलकुल आप तो हमेशा है सीखती रहेंगी और गाती रहेंगी हम लोग ने कितने कालक्रम कर लिये साथ में और करते रहेंगे तो आपने परिवार में भी संगीत देखा है और लोग भी गाते हैं मेरे परिवार में मेरी मा संगीत विशारत है बहुत अच्छा गाती थी वो क्लासिकल अब जबकि ज्यादा नहीं गाती बट उनकी आवाज अभी भी बहुत अच्छी है और यहां पे तो मेरे हस्बेंड और मेरी तुरी फैमिली डॉक्टर्स की है तो यहां पे गाना कोई नह सुधीर फटके जी की अब रचना है हो जाए जोती कलश चले के जोती कलश चले के जोती कलश चले के आपके गाने में जो चुलावी लाल सुने है रंगदल बादब के जूती कलश चले के आजूती कलश चले के वाबा शास्ती संगीत में जो आपने तालीम लिये वो इतनी साफ नजर आती है कितने साफ आप गाती हैं बहुत खुशी हुई और संजना हम यही चाहेंगे ईश्वर से दुआ करेंगे हमारे सारे श्रोता दुआ करेंगे कि आप बहुत नाम करें आपकी सारी इच्छाएं जो संगीत में आपको चाहिए वो पूरी हूं भगवान से हम प्रात्ना करेंगे All the best to you Thank you so much 92.7 Big FM अभी आपने सुना संजना ठाकुर को कितना अच्छा गाया जोती कलश चल के बहुत पुराना भजन है लेकिन घर-घर में आज भी गूंज रहा है आज का सहर कारकम हम यही समाप्त करेंगे और आप से मिलेंगे जल्दी कल सुबा समय पर आजाईएगा छे बजे मैं हाजर हो जाऊंगा नमस्कार